ओम शान्ति 26 फर्वरी 2020 साकार मुरली साकार बाब दादा के महावाक्य हैं मीठे बच्चे तुम्हें शिरीमत मिली है कि आत्म अभिमानी बन बाब को याद दो किसी भी बात में तुम्हें आर्ग्यो नहीं करें किसी भी बात में तुम्हें आर्ग्यो नहीं कोई गलत करी नहीं, सब अपना इक फिरे पाथ लेकर ले, risks बोखमें किसे हैं, किसे को गलत सरिक हो ले, सब सरी करने, किसी हैंulture चर्चा करें, आरग्यू में, चर्चा में और आरग्यू में अंतर क्या होता ने, चर्चा में डर्किया निकालना चर्चा में आता है कि किसी भी बात की सच्चाई या तो मुझे नहीं पता या उसे नहीं पता बैठ कर एक दूसरे को समझा रहे आर्ग्यू में एक नहीं मानता हम उसको जिद कर रहे हैं वो नहीं कर रहे हैं कोई नहीं मानता तो उस आत्मा का पाट है जहां मेरी अवस्ता खराब होने लगे या सामने वाले के अवस्ता खराब होने लगे तो आर्ग्यू में बदल जाता है चर्चा मेरी अवस्था खराब हो रही है मैं फिसान नहीं कर पा रहा हूँ वो बार-बार जिद कर रहा है बार-बार कोई कर रहा है और मैं नहीं कर पा रहा हूँ उसे मेरी अवस्था खराब हो तो अच्छा है कि मैं पीछे हाड़ जाओ, कोई बात नहीं, तुम ठीक, मैं गलत, मैं हार गया, तुम जीद गया, कोई बात, क्योंकि नहीं तो क्या होगा, मेरी अवस्ता खराब हुई तो मैं कुछ ना कुछ गलत करूँगा, चाहे मेरी आवास गलत हो जाए, चाहे मेरे बो काम गात हो जाए, कुछ ना कुछ करूँगा है, इसलिए तुम ठीक, कतम गात, अपने दिमाग को खलका करूँगा, यदि उसकी अवस्ता खराब हो रही है, तो भी आप पेछे हाड़ जाओ, क्योंकि मेरे कार्ण उसकी अवस्ता खराब हो रही है, इसे मेरे को उसके साथ बह כ्योंकि अबास्ता खराब हो रही है, तो भी गलत, उसकी अवस्ता खराब होती है, तो ह्युवास्त खराब करने के क्या बन गया? इनलगा, इनलích kick में यह कामि रहती है, उस कमि को बाबा कहते है तुमने क्या करना है? प्रश्ट, बुढ़्धी योग स्वच्छ बन बाप से लग सके क्योंकि हमारी बुद्धी में कोई भी इधर उधर की बाते नहीं है तो हम बाप के डारिक्षन को अपने अंदर इसली असप्ट कर सकेंगे और उस पर पलो कर सकेंगे, मन मना भव हो सकेंगे, उसकी युक्ती कोन सी रची हुई है? क्योंकि बुद्धी युग स्वच्छ बन बाप से लग सके, उसकी युक्ती कोन सी रची है? कि साथ दिन की भठी कोई भी नया आता है, तो उसे साथ दिन के लिए भठी में बिठाओ पहले होती थी, अब तो नहीं होती साथ दिन की भठी का मतलब होता था कि साथ दिन तुमने नहीं पड़ना है, घर, फोन भी नहीं करना है, किसी से भी बात नहीं करनी है, न्यूस नहीं सुनना है दुनिया से एक दम आप मर गए हो फिर उनको ज्यान सुनाय जाता था सारे दिन आपका यही मनन देना चाहिए, यही मनतन होना चाहिए, वो भठी हुआ करते हैं, यदि आपको फोन कर दिया या कुछ हो गया, तो साथ दिन फिर शुरू, यदि आप भठी करना चाहते हैं, साथ दिन फिर से शुरू, तो बाग जाते हैं या इस तो बाग जाते हैं जिससे बुद्धी का किच्रा निकली और गुप्त बाप, गुप्त पड़ाई और गुप्त वर्से को पहचांसे अब जिसे मुद्बन में बुलाया जाता है इस परकार से रखी जाए भटी ना चैतीन दिन की रखी जाए परन्तु होता क्या है कि यह वाली भटी चल नहीं पाता है कोई नहीं मनता है जा रहे हैं गूमने जा रहे हैं जो आ रहा है सारे गूमने जा रहे हैं बहुत आदे लोग ही केवल बैठे होते हैं बाकि आदे लोग तो बहुत बाहर गूम रहे हैं उनका इंट्रेस्ट ही नहीं आता है बट्टी में, पार्ट हर आत्मा का, जिससे बुद्धी का किचड़ा निकले और गुप्त बाप, गुप्त पढ़ाई और गुप्त वर्से को पैचान सेगे, अगर ऐसे ही बैठ गए तो मुझ जाएगे, अब उनको बिठा दिया जाए, तो क्या करेंगे बैठे बैठे, समझेंगे कुछ भी नहीं, समझेंगे कुछ भी नहीं, गीत चला, जाग सजनिया, जाग, आब घर साजन आए, ओ, शान, बच्चों को ज्यानित आत्मा बनाने के लिए ऐसे ऐसे जो गीत हैं, वो सुना कर फिर उसका अर्थ करना चाहिए, तो वानी खुलेगी, तो वानी खुलेगी, वानी कैसे खुलेगी, गीत सुनाओ, कोई भी पॉइंट लो, उस पॉइंट पर बैठ कर चर्चा करो, explain करो, आर्थ करो, मालूम पढ़ेगा कहां तक स्रिष्टी के आदी मद्य आंत का ज्यान बुद्धी में हैं, तो बच्चों आईम से लेकर मूलवतन तक का सारा सुख्षम वतन, दुूलवतन के आदी मद्य अंत का सारा राज जैसे की चमकता है, imagined लिए जैसे की चमकता है, चमकता है शब्ध उन्यूज रेसा आपको हर वक्त याद रहता है, हर वक्त ही याद रहता है, मतलते हैं आपकी भूद्धी म सारा का सारा एकदम उसकी बुद्धी में सारा चक्र काहनी उसको हर वक्त स्पस्ट रहते हैं जितना कहानी स्पस्ट होगी उतना निश्चे बुद्धी बनते जाएंगे बाप के पास भी यही ग्यान है और क्या है बाप उसको इससे अलग ग्यान होना है जो तुमको सुनाते हैं यह बिल्कुल नया ग्यान बल्शास्त राधी में नाम है प्रंतु वो नाम लेने से अटक पड़ेगे प्रंतु वे नाम लेने से क्या करेंगे अचक पड़ेंगे डिवेट करने लग पड़ेंगे यहां तो बिलको सिंपल रिती समझाते हैं भगवानो वाच मुझे याद करो मैं ही पतित पावन हूं कभी भी कृष्ण को वा ब्रह्मा विष्णु शंकर को शंकर आधी को पतित प पावन नहीं कहेंगे चूं देदारी पाप है क्या वो खुद पतित बनते हैं अब वो सत्युक में भल पवित्र रहे हों वक्त उनकी जो कानिया लिख दी हैं वो सारी पतित वाले लिखेंगे एक तरफ कहते हैं देवता क्या थे सरुगुण संपन्ट, सोला कर्छा संपून्ट, संपून्ड, निर्वीकारी, मरियादा पुरशोतन, डबल, और लिखा क्या हों परे में और इमीग? डबल हिंसाग. सबी देविधेतां उनको लेग को दिखा कह रहे हैं तबल हींसर। और लिख रहे हैं डबल हींसर। कल की मुली में बाब निकाल है ट। तो चकर चलाके अकका सुर, बकका सुर्षर। शल्य वगएर इनका सिर्काटा तो अफ़े ओंडा ना, हिंसा की ना। राम ने भी बांट चला कर हिंसा की ना, सभी देवी देवता हैं युद कर रहे हैं, कौन सा देवता है जो असुरों के साथ युद ना कर रहा है, हिंसा ना कर रहा है, सब हिंसा कर रहे हैं, और फिर उसके बाद सब ने बच्चे पैदा किया, सब के कम से कम दो दो बच्चे त उनको पतित पावन नहीं कहेंगे और यहां तक कि सुक्षम वतन वाश्यों को भी तुम पतित पावन नहीं कह सकते चलो स्थूल वाले तो ठीक है कोई बात नहीं देधान की उनके बारे में जूटी सची कानिया भी लिख दी उनको पतित बता दिया तो लो वो पतित पावन नहीं हो सकते वो तो सुक्षम वतन वाले तो पवित्र होने चाहिए वो पतित पावन तो होने चाहिए वो क्यों नहीं है क्योंकि वो हैं ही नहीं क्योंकि वो तो हैं ही नहीं वो तो केवल एक मॉडल है को कुछ करते नहीं, वो तो केवल और केवल एक model है, तो स्तूल वतन के मुनशे पतित पावन कैसे हो सकते हैं, ये ज्ञान भी तमारी बुद्धी में ही है, शास्त्रों के बारे में जास्ती आर्ग्यू करना अच्छा नहीं, बहुत हैं, वाद विवाद हो जाता है, एक दो को लाठिया भी मारने बैस के अंदर ये हालत हो जाते हैं, ये खासकर आरे सिमाज वाले बहुत ज़्यदा वाद विवाद करते हैं, तर्क शास्त्रों को आजो, शास्त्रास्त करेंगे, और फिर बिगड़ पड़ते हैं, मुझे भी कई बार एक दो बार गुलाया गया है, बि तुमको तो बहुत सहज समझाया जाता है, शास्त्रों की बातों में ठू मच नहीं जाना है, मूल बात है ये आतम अभिवानी की, अपने को आतमा समझना और बाप को याद करना ये शिरीमत है, बाकी है निटेट, बीज कितना चोटा, जाड कितना बड़ा, इस बीज में सारा ज्यान समाया हुआ है, वैसे ये सारा ज्यान भी बीज में समाया हुआ है, जाड का ज्यान भी बीज में समाया हुआ है, तुमारी गुद्धी में बीज और जाड आ गया है, जिस परकार तुम जानते हो और कोई समझ न सके, ऐसे कोई दूसरा नहीं समझ स जाड की आयू ही लंबी चोड़ी करती है। तो कोई समझ ना सके। वे तो अपने को बच्चे ही नहीं समझते। ये बाप भी गुप्त है। तो नौलेज भी गुप्त है। वर्षा भी गुप्त है। नया कोई भी सुनकर मूझ पढ़ेंगे। इसलिए साथ दिन की भत्ती में बिठाया जाता है। ये जो साथ रोज भागवत वारा मायन आदी रखते हैं वास्ताव में ये इस समय साथ दिन के लिए भत्ती में रखा जाता है। तो बुद्धी में जो सारा किच्रा है वो निकले। कैसे भी क्या हो कि बुद्धी में जो सारा किच्रा है न वो निकाले। बाप से बुद्धी योग लग जाए। या सब हैं रोगी। क्योंकि किच्रा निकालेगा तब तो रोग दूर हो करना। सब रोगी हैं। सत्योग में ये रोग होते ही। ये आधा कल्प का रोग है, पांच विकारों का रोग मुद्धी वहाँ तो देह अभी मानी रहते हैं। वहाँ तो देह अभी मानी, सत्योग में क्या रहते हैं। देही अभी मानी रहते हैं। जानते हो हम आत्मा एक शरीर छोड़, दूसरा लेती है। पहले से साक्षयतकार हो जाता है, अकाले मिर्थ्यू कभी होता नहीं। तुम को काल पर जीत पहना ही जाती है। क्या हमने काल पर जीत पाली। काल पर जीत पाई। बताओ कैसे। मैं कभी नहीं मरती, मैं अमर आत्मा हूं, ये पक्का निश्ची जिसे हो गया है, उसने काल पर जीत पाई, फिर चाहे शेर आजाओ, चाहे कोक्रोच आजाओ, चाहे कोई आजाओ, तिर किसी से भी डर नहीं लगे, क्योंकि शेर क्या कर सकता है? क्या आजाओ, चाहे मैं जीव को दुखद थना कामना, तो पक्रोच एकुड नहीं, बिमारी कर दो, क्या और विमारी कर दो, ये लो जिव को सक्क्रोच भे जो कर दो, नहीं दुख दे ही है कोई भी क्यों दे रहा है जरूरी तो नहीं को सामने से देगा यह मन को शांत करने किया तो करना पड़ेगा मत करो रो मत करो रो लो तो उत्रा आना है ना मेरे रोने से वो कम तो होने वाला नहीं है मेरे रोने से कम होने वाला तो नहीं है मैं सामने से मालो कि अपने आपको इधर कर लूँगा या उधर कर दूँगा पत वो पीछे से आके भी तो काट सकता है ना फिर क्या करेंगे मुझे चाहे वो सामने से काटे तो चाहे वो पीछे से काटे मुझे परेशान नहीं होना मुझे शान से परे नहीं जाना बचाव करना ये नहीं कहेंगे कि बचाव मत करो परंतु आपके लाग बचाव करने के बाद भी कि उसने काट ना है तो क्यों किया क्यों किया चुंके आपका एकाउंट है ना तभी तो उसने आपको आकर के हिट किया कि पीजिए कन ने किया है और वह कुक है किसी दोफ अदर चलाता था वह सीष्टे बात याद रखनrás और यह एकामकर खने यह वहीं पर ही उसी गंग से वो बच रहे हैं और वो मर रहे हैं, वो घायल हो रहे हैं वो तडब रहे हैं होस्पिटल में पड़े हुई हरे का अपना-पना account है नहीं तो गोली लगी शरीर छूट रहे हैं आपको यह और तो जो तडब रहा है उसका क्या होगा अब वो जैसे ट्रेन के नीचे कटके कितने लो हमारे थे और ऐसे लगा कितना और ने तो एक सेकिंद भी लगा उनको छोड़ने में वैसे तो इसी मौती हूँ कि कोई जादा हो तो जो बच गए तो जिनको तड़ रहे हैं आदे कटे आदे कटे हैं वो कितना दुख उठा रह हिसाब हरे का अपना अपना है और कई उस गाड़ी से बचे भी और कई उसमें रगड़े गए और कुछ आदे दूरे रहे गए तो यह बात जितनी हमने बुद्धी को समझाई हूए होगी उतना हम निश्चिंत रहेंगे काल काल बहा काल केते हैं महा काल का भी मंदिर होता ह है सिक लोगों का अकाल तक्त है वास्तों में अकाल तक यह रिकुटी है जब तक नहीं किया था ताथ में वाहां पुर तक होगा यहा बैश टी नहीं होगे। जब अरतनीं कोई को ऑक चाहतों कोई दिखा दिखांए नहीं तयule कहां है। जो बिल्कुल सेंटर में पानी के बीच में उपर तावर्सा बना हुआ है वो अकावत आता है वो मतलब हमारे इस कमरे का आधा होगा गोल में और उसमें केवल गरंद साथ और जाद जाद दस बारा लोग ही अंदर बैठ सकते हैं इससे ज्यादा बैठनी की जगा अंदर नहीं है बाकि लोग जाएंगे तो बाहर ग्यालरी बनी हुई है उस ग्यालरी से परकिरमा करके चले सब्सक्राइब और गरंथी बैठके पड़ रहे हैं उसके साजवाले बैठे हैं वह बचता रहता है इतनी जगह इससे ज्यादा नहीं है वह अकाल तक्त का है वह लिए ठीक इससे पहले मेरे जुमागे को तक्त बनगवा होगा वहां पर बैठकर चल करते हैं वास्तों में अक आत्मा विराजमान होती है सभी आत्मा इस अकाल तक्त पर बैठी है अपने अपने अकाल तक्त पर बैठी है यह बाप बैठ समझाते हैं बाप को अपना तक्त तो है नहीं वह आकरके इनके तक्त पर बैठते हैं इस तक्त पर बैठकर तुम बच्चों को तौसी तक्त नश लक्षमी नारायन विराजमान होते हैं कितना अच्छा होगा ताउसी तक तो गया हुआ है ना विचार करना है उनको भोलानात भगवान चुं कहा जाता है श्यव बाबा को भोलानात भगवान कहने से बुद्धि उपर चली जाती है सादू संत आधी अंगली से इशारा भी ऐसे देते हैं ना कि इनको याद करो यथारत रीती तो कोई जानते नहीं जान भी नहीं सकते अभी पतित पावन बाब सन्मुख में हैं आकर कहते हैं मुझी याद करो तो तुम्हारे विकार्म विनाश होंगे गरंटी है गीता में भी लिखा हुआ है परन्तु तुम गीता का एक मिसाल निकालेंगे तो वे दस निकालेंगे तुम एक निकालेंगे वो क्या निकालेंगे दस क्योंकि आटे में नमक जितना सच है अब आप वो एक सची बात कहेंगे तो गीता में कहेंगे ये भी तो लिखा हुआ है ये भी तो लिखा हुआ है अच्छा तुम्हारी मर्जीद की बाते तुम मान लो और हम जो कहें वो गलत है तुम्हारे ग्यान से जो तुम्हारी समझ से जो ठीक है बाकी गलत है वह बाबा करते इसलिए क्योंकि मैं एक मंदिर में गया पापर पंड़त को बुलाया हुआ था प्रोग्राम के लिए तो उसमें मैंने गीता पर तरक दिये थोड़ा भी गीता में लिखा गीता में लिए और बाकी गीता गलत है ठीक है यही बात उसने वहाँ पर बोले इसलिए दरकार नहीं है जो शास्त्र आदी पड़े हुए हैं वो समझेंगे हम लड़ सकेंगे उस लड़ने के लिए भी तयार तुम बच्चे जो इन शास्त्रों आदी को जानते ही नहीं तुम्हें उनका कभी नाम भी नहीं लेना जानता है वो कह सकता है जिसने शास्त्र पड़े है वो तो शास्त्रों पर चलो करे बात तो उसने शास्त्र पड़े नहीं उसने एक बा बगवान कहते हैं, मुझ अपने बाप को याद करो। उनको ही पतित पावन कहा जाता है, गाते भी हैं, पतित पावन, सिता राम, रगुपति, रागव, राजा। सिन्यासी लोग भी जहां तहां धुन लगाते रहते हैं। ऐसे मत मत अंतर तो बहुत है न। यह गीत कितना सुन्दर है। अब यह उन से पूछें कि आप पतित पावन, सिता राम कहते हो, तो सिता राम मत अंतर कैसे पावन किया। तो करेंगे आईल्या को उतारा, बेलनी को उतारा, फ्लाने को उतारा, गीत गाते हैं, बजन गाते हैं। सब को तारा उन्हासरों का भी क्या किया उधार किया उधार किया रावन का भी उधार किया रावन ने तो फुद उसको मंगा के मेरे को इस मेरी मौत का बहाना बनेगा ना तो अच्छी बात कोई बात मेरे को वैर करना ही अच्छा है कि वहार एक उने बात्रों को इतना गोल मोल करके रखा हुआ है जिसकी कोई लिमिट नहीं यह गीता कितना सुन्दर है गीत कितना सुन्दर है ड्रामा प्लैन अनुसार कल्प कल्प ऐसे गीत बनते हैं जैसे कि तुम बच्चे ने बच्चों के लिए ही बनाए हुए ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे गीत हैं जैसे नए नहीन को राहा दिखाओ प्रभू आप प्रभू कोई किसन को थोड़ी कहते हैं प्रभू आईश्वर निराकार को ही कहेंगे यहां तुम कहते हो बाबा परम पिता परम आत्मा है है तो वे भी आत्मा ना भक्ति मारग में ओ ठू मच चले गए यहां तो बिलको सिंपल बात है अलब और बे अलब अलब अला बे बाश्चा है इतनी सिंपल सी इतनी तो सिंपल बात है बाप को याद करो तो तुम स्वर्ग के मालिक बनेंगे बरोबर ये लक्ष्मी नारायन स्वर्ग के मालिक संपूर्ण निर्विकारी थे तो बाप को याद करने से ही तुम ऐसा संपूर्ण बनेंगे जितना जो याद करते हैं और सर्विस करते हैं उतना वो उचपद पाते हैं वे समझ भी आता है सकूल में स्टूडेंट समझते नहीं हैं क्या कि हम कम पढ़ते हैं जो पूरा अटेंशन नहीं देते तो पिछाड़ी में बैठे रहते हैं तो जरूर क्या हो जाएंगे फेल हो जाएंगे अपने आपको रिफ्रेश करने के लिए ज्यान के जो अच्छे अच्छे गीत बने हुए हैं उन्हें सुनना चाहिए ऐसे ऐसे गीत अपने घर में रखने चाहिए किसको इस पर समझा भी सकेंगे कैसे माया का फिर से परचाया पड़ता है शास्त्रों में तो ये बाते नहीं हैं कल्प की आयू पाँच जार वर्ष है ब्रह्मा का दिन और ब्रह्मा की रात आधा आधा है आधा आधा है ये गीत भी कोई ने तो बनवाए कोई ने तो बनवाए है ना बाप बुद्धिवानों की बुद्धी है तो कोई की बुद्धी में आया है जो बैट बनाया है इन गीतों आदी पर भी तुमारे पास कितने ध्यान में जाते थे बस गीत बचता था और वो ध्यान में चलेगा एक दिन आएगा जो इस ग्यान के गीत गाने वाले भी तुम्हारे पास आएगा आद तो ग्यान के गीत कितने हो गई कितने गीत हो गई उसमें भी आदे तो महान आत्माओं के गीत है आदे गीतों में मैं समयत तहूं कि कुछ कुछ ठीक है बाकी तो ऐसे गीत गाने वाले आगे उन्होंने गीतों में ज्यान को भक्ती को मिक्स करते हैं बाप की महिमा में ऐसे गीत गाएंगे जो घायर कर देगे ऐसे ऐसे आएंगे ट्यून पर भी मदा रहता है गाएन विद्या का भी बहुत नाम है अब भी तो ऐसे कोई है नहीं सिर्फ एक गीत बनाया था कितना मीठा कितना प्यारा से बोला बबाब बाप बहुत ही मीठा बहुत ही प्यारा है तब तो सब उनको याद करते हैं ऐसे नहीं कि देवताएं उनको याद करते हैं चित्रों में राम के आगे भी शिव दिखाया है राम फुजा कर रहा है ये राम ये है необходимо राम पुजा नहीं कर सकता शिव गलत है, क्यों गलत है? सत्युक त्रेता में ना शिविलिंग होता है और ना भक्ती होती है देवताएं थोड़े किसको याद करते हैं? याद मुनुश्य करते हैं, तुम भी अभी मुनुश्य हो फिर देवता बनेंगे, देवता और मुनुश्यों में रात दिन का फर्क है वही देवताएं फिर मुनुश्य बनते हैं, कैसे चक्र फिरता रहता है? किसको भी पता नहीं है? तुमको अभी पता पड़ा है कि हम सत्च सत्च देवता बनते हैं सच सच देवता बनते हैं अभी हम ब्रामन हैं नई दुनिया में देवता क्यलाएंगे अभी तुम बंडर खाते हो ये ब्रह्मा खुद ही जो इस जन्नम में पहले पुजारी था स्री नारायन की महिमा गाते थे नारायन से बड़ा प्रेम था अब बंडर लगता है अब बंडर लगता है हम सो बन रहे हैं तो कितना खुशी का पारा चड़ना चाहिए तुम हो अन्नोन वारियस तुम हो अन्नोन वारियस और क्या हो नौन वाइलेंस अहिं सक। सच मुझ तुम डबल अहिं सक। बाबा ने को कह दिया सोच के देखना ना कामकतारी ना वो लड़ाई ये दोनों आप नहीं करते हैं और वो लड़ाई में क्या आता है यदि हमनी गुसा किया ये भी लड़ाई है ये नहीं कि मन थपड़ मारा है तो मैंने कुछ ऐसा बोला जिससे दूसरा हर्ट हुआ अगर सुपकार में फिर ना किके वाई है ना वो भी अपर बितलता है चेक करना काम अलग है तो तुम हो डबल अहिं सक। कि नहीं नओन वालेंस सेना सेना अक्षर से उनोंने फिर सेना एकषिकर्णी उनोंने दो सेना एकष़ी करद तो मा भारत लड़ाई में मेल्स के नाम दिखाए है फीमेल नहीं है एक फीमेल दिखाए एक दिन के लिए सिखंडी आर्जन की सार्थि बागी दिन स्रीकृष्ण एक दिन शिखंडी अर्जन के रथ का सार्थि बनता है अर्जन के रथ की सार्थि बनती है अब भीम को पता था ये शिखंडी कौन है कि भीम जानता था कि अंबिका अंबाली वह उन में से वह एक तो वह जो है ना जिसने उसको कहा था कि मैं बदला लोंगी अब वह शिखंडी बनके आया और उसने का आज रथ का सार्थि मैं बनूंगी और फिर उसने उसने आत रख दिये अजिए विश्यम पितामने रख दिया दुरुष बान राक मैं निचला गए तो फिर इसने अर्दुने बान चलाए और सारे धायल करके उसको रख दिये क्योंकि जब तक ये नहीं युद से एटेगा तब तक कोई भी आगे युद चले गए निए विश्यम पितामों को हराना बात नहीं थी इसलिए अर्दुनों कृष्ण बड़ा चलाग थी उसने पता था ना कि क्या है वास्तों में तुम हो शिव शक्तियां मेजोर्टी तुमारी होने के कारण शिव शक्ति सेना कहा जाता है ये बाते बाप ही बैट समझाते हैं अब तुम बच्चे नव यूग को याद करते हो दुनिया में कोई को भी नव यूग का मालूम नहीं वो तो समझते हैं नव यूग 40,000 साल के बाद आएगा क्योंकि काल यूग अभी 40,000 साल बड़ा है सत्यूग नव यूग है ये तो बड़ा क्लियर है तो बाबा राय देते हैं ऐसे ऐसे अच्छे गीत भी सुनकर रिफ्रेश होंगे और किसको समझाएंगे भी ये सब यूग दिया है इनका अर्थ भी सिर्फ तुम ही समझ सकते हो बहुत अच्छे अच्छे गीत है अपने को रिफ्रेश करने के लिए ये गीत बहुत मदद करते हैं अर्थ करना चाहिए गीतों का क्या करना चाहिए अर्थ करना चाहिए तो मुख भी खुल जाएगा खुशी भी होगी बाकी जो जास्ती धारना नहीं कर सकते उनके लिए बाप कहते हैं घर बैट बाप को याद करते रहो ग्रस्त व्यवहार में रहते सिर्फ ये मंत्र याद रखो बाप को याद करो और पवित्र बन बाप का कहना मानो और पवित्र बन आगे पुरुष लोग पतनी को कहते थे भगवान तो घर में भी याद कर सकते हो फिर मंदरो आदी में भटकने की क्या जरूरत है हम तुम को घर में मूर्ति दे देते हैं यहां बैठ याद करो धक्का खाने क्यों जाते हो ऐसे बहुत पुरुश लोग इस तरियों को जाने नहीं देते थे चीज तो एक ही है पुजा करना है और याद करना है जबकि एक बार देख लिया फिर तो ऐसे भी याद कर सकते हैं कृष्ण का चित्र तो कॉमन है मौर मुकृड़ारी तो मुच्चों ने साक्षाद कर किया है कैसे वहाँ जनम होता है वो भी साक्षाद कर किया है पर तो क्या तुम उसका फोटो निकाल सकते हो तो जो साक्षाद करके आया है उसका फोटो निकाल सकते हो एक्ट्यूरेट कोई निकाल ना सकते दिव्य द्रिष्टी से सिर्फ देखी सकता है, बना नहीं सकते हैं, हाँ देखकर वर्णन कर सकते हो, बाकी वो पेंट आदी नहीं कर सकते हैं, भल कोई होशार पेंटर हो, साक्षात का भी करें, तो भी accurate features निकाल ना सके, तो बाबा ने समझाया, कोई से आर्ग्यू जास्ती नहीं करना है, बोलो, तुमको पावन बनने से काम है, और शांती मानते हो, तो बाब को याद करो, और पवित्र बनो, पवित्र आत्मा या रह नहीं सकते, इस पतित दुनिया में पवित्र आत्मा रह न सके, वो चली जाए आत्माओं को पावन बनाने की शक्ति एक बाप में है और कोई पावन बना नहीं सकता। तुम बच्चे जानते हो ये सारी स्टेज इस पर नाटक होता है। इस समय सारी स्टेज पर रावन का राज्य है। सारे समुद्र पर स्रिष्टी खड़ी है। समुद्र पर क्या खड़ी है। स्रिष्टी खड़ी है। ये बेहद का टापू है। यह है हद के और यह है बेहद का टाप। यह है बेहद की बाट जिस पर आधा कलब देवी राज्ये, आधा कलब आश्री राज्ये होता है। यूँ खंड तो अलग-अलग हैं, प्रन्तु ये है सारी बेहद की पाद। तुम जानती हो, हम गंगा जमना नदी के मीठे पानी के कंठे पर ही होंगे, समुद्र आधी पर जाने की दरकार नहीं रहती। ये जो द्वारिका कहते हैं, ये कोई समुद्र के बीच होती नहीं है, द्वारिका कोई दूसरी चीज नहीं है। तुम बच्चों ने सब साक्षातकार किये हैं, शुरू में ये संदेशी और गुजार बहुत साक्षातकार करती थी। गुजार को देखा दादी को, मरसित नहीं है। पार्ट है, ये भी देखें। कैसे देखा नहीं जाता है। पोटो दादी का आया है, तो सब को दादी देखें कैसे हैं। इन्होंने बड़े पार्ड बजाए हैं, क्योंकि भठी में बच्चों को बहलाना था। तो साक्षातकार से बहुत बहले हैं। बाप कहते हैं, फिर पिछाडी में बहुत बहले गए। लास्ट में फिर साक्षातकार हैं। वो पाट फिर और हैं। यहीं गीत भी है हम ने जो देखा तो तो तुम ने तो हम जल्दी-जल्दी साक्षातकार करते रहें Nu जैसे इम्तियान के दिन नजदीक होते हैं तो मालूम पढ़ जाता है कि हम कितने मार्स से पास कितनी मेनद किया है तुमारी भी ये पढ़ाई है अभी तुम जैसे नॉलिज फूल हो बैठे हो सभी फूल तो नहीं होते स्कूल में हमेशा नंबर बार होते सारे एक ब्राबर नहीं होते हैं ये भी नॉलिज है मुखल वतन, सुक्षम वतन तीनों लोकों का तुम को ग्यान है इस स्रिश्टी के चक्र को तुम जानते हो ये फिरता रहता है बाप कहते हैं तुम को जो नॉलिज दी है ये और कोई समझा न सके कोई पर ब्रस्पती की दशा, कोई पर राहू की दशा, तो जाकर चंडाल आदी बनेगे राहू की दशा जिन पर होगी, वो क्या बनेगे? चंडाल बनेगे यह है बेहद की दशा, वे होती है हद की दशा, बेहद का बाप, बेहद की बाते सुनाते हैं, बेहद का वर्षा देते हैं, तुम बच्चों को कितनी नाखुशी होनी चाहिए? कितनी नखुशी होनी चाहिए, तुम यान एक बार बाश्चाही ली है और गमाई है, ली भी है और गमाई भी है, ये तो बिलकुल पक्की बात है, है नथेंग की है, अनसी होगर की नूए नही बात है, कि नूए तुम शदावर्षीत रहेंगे, नही तो गखुटका खिलाती रहती है, गुण जाते हैं इधर जाओं के उधर जाओं तुम अभी सब तुम सभी आशिक हो एक माशूक के सब आशिक उस एक माशूक को ही याद करते हैं वो आकर सभी को सुक देते हैं आदा कल्प उनको याद किया है अब वो मिला है तो कितने खुशी होनी चाहिए अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और और मौरनें रुहानी बच्चों को नमस्थे हम रुहानी बच्चों की रुहानी बच्चों को नमस्थे चलो परमम्दां के दाजना के लिए मुख्य बते हैं सदय वहर्शित रहने के लिए नतिंग न्यू का पार्ट पक्का करना है नतिंग न्यू कुछ भी नया बेद का बाब हमें बेद की बाश्या ही दे रहे हैं हां इसी खुश्य में रहना है ज्ञान की अच्छे अच्छे गीत सुनकर स्वयंको रिफ्रेश करना है उनका आर्थ निकालकर दूसरों को सुनाना इसका मतलब क्या होता है वर्दन अनेख प्रकार की प्रविर्थि अनेक परकार की प्रविर्थी जमीले ग्रेश्ति का अनेक परकार की प्रविर्थी तेने कहीं भी फसे पड़े निर्विर्थ होने वाले उनसे क्या करो रिटार हो जाओ अलग हो जाओ नस्टो मोहा समर्थी स्वरूप भाव स्वा की प्रविर्थी देवी परिवार की प्रविर्थी सेवा की प्रविर्थी हद के प्राप्यों की प्रविर्थी इन सब भी से नस्टो मोहा अर्थात न्यारा बनने के लिए बाग दादा के सने रूप को सामने रख समरिती स्वरूप बनो समरिती स्वरूप बनने से नस्टो मोहा स्वत्वा बन जाएंगे प्रविर्ति से निर्वित होना अर्थात मैं पन को समाप्त कर नस्टो मोहा बनना नस्टो मोहा बनने वाले बच्चे बहुत काल के पुर्शार्ट से बहुत काल की प्रालब्द की प्राप्ति का अधिकारी बनते हैं स्लोगन है कमल पूर समान न्यारे रहो तो प्रभू का प्यार मिलता रहेगा कमल पूर समान न्यारे रहो तो प्रभू का प्यार मिलता रहेगा ओम शांति